हेलो एवरीवन, आई होप कि आप सब ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ओवरव्यू liver anatomy का। तो स्टार्ट करते हैं। लीवर लार्जेस्ट ग्लैंड होता है ह्यूमन बॉडी का और इसका वेट रहता है 1.5 केजी या फिर 1500 ग्राम्स। ओके, लीवर के बहुत मेजर फंक्शंस रहते हैं, जैसे कि बाइल का प्रोडक्शन करना। आप सभी को पता है जो बाइल रहता है वो ज़रूरी रहता है फैट का डाइजेशन में, ठीक है। फैट के जो मैक्रोमोलिक्यूल्स रहते हैं उसको स्मॉल फॉर्म में कन्वर्ट करता है बाइल। तो बाइल प्रोडक्शन होता है लीवर द्वारा। और लीवर की कौन सी सेल्स? हेपेटोसाइट्स। हेपेटोसाइट्स जो रहती है लीवर की वो पूरा पेरेंकाइमा बनाती है लीवर का, ठीक है, पूरा मांस बनाती है, पूरा टिश्यू बनाती है लीवर का, और ये हेक्सागोनल शेप की सेल्स होती है, ठीक है। तो यही बाइल सिक्रीट करती है। इसके अलावा लीवर का फंक्शन जैसे कि क्लॉटिंग फैक्टर्स का प्रोडक्शन करना, ठीक है। क्लॉटिंग फैक्टर्स जो कि इंट्रिंसिक पाथवे, एक्सट्रिंसिक पाथवे में रहते हैं, जो ब्लीडिंग को रोकते हैं, ठीक है। तो क्लॉटिंग फैक्टर का प्रोडक्शन करता है लीवर। इसके अलावा ग्लाइकोजन का स्टोरेज करता है। कार्बोहाइड्रेट का जो स्टोरेज फॉर्म रहता है वो ग्लाइकोजन रहता है, ठीक है। तो ग्लाइकोजन को स्टोर करके रखता है जब भी बॉडी को नीड होती है, जैसे कि फास्टिंग वाली कंडीशन हो गई, और ग्लाइकोजन ब्रेक होता है और ग्लूकोज रिलीज होता है। ग्लूकोज हमारी बॉडी सेल्स को मिलता है और हमारी बॉडी को न्यूट्रिशन पूरा प्रोवाइड हो जाता है। So three major functions of liver: synthesis of bile, production of clotting factor and glycogen storage, ठीक है। तो ये तीन मेजर फंक्शंस। नेक्स्ट लीवर की पोजीशन। तो लीवर राइट हाइपोकॉन्ड्रियम में सिचुएटेड रहता है, ठीक है। आप ये पिक्चर से समझ सकते हैं, राइट हाइपोकॉन्ड्रियम में लीवर प्रेजेंट होता है। अब लीवर का थोड़ा सा एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर देखते हैं, ओवरव्यू हम। तो ये एंटीरियर सरफेस है, ये पोस्टीरियर सरफेस है, ठीक है। आप पीछे मेनली आप गॉल ब्लैडर देख सकते हैं, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो लीवर है उसमें दो लोब्स होते हैं, जो आप सामने से देख सकते हैं। ये वाला जो बिगर साइज का है इसे हम राइट लोब कहते हैं लीवर का, और इसे हम लेफ्ट लोब कहते हैं लीवर का, ठीक है। ये दोनों ही लोब सेपरेटेड रहते हैं एक लिगामेंट से, जिसे हम फाल्सीफॉर्म लिगामेंट कहते हैं। आप देख सकते हैं कि लीवर के ऊपर एक स्मूथ कवरिंग होती है, ठीक है। तो ये जो स्मूथ कवरिंग है ये फाइब्रस टिश्यू की बनी होती है, जिसे हम ग्लीसन्स कैप्सूल कहते हैं। Okay, so right lobe, left lobe and falciform ligament. अब ये जो राइट लोब है इसे और हम फर्दर डिवाइड करते हैं एसेसरी लोब्स में, ठीक है, जिसका नाम है caudate lobe and quadrate lobe, ठीक है। तो ये आपको पीछे मिलेंगे। ये वाला जो लोब है आपका ये कॉडेट लोब है, ओके, जो कि अपर एस्पेक्ट में प्रेजेंट है, और ये वाला जो लोब है जो लोअर एस्पेक्ट में प्रेजेंट है उसे हम क्वाड्रेट लोब कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ये वाले लोब की, कॉडेट लोब की। तो कॉडेट लोब अगर आप देखेंगे ये वाला हिस्सा है, तो वो किसके बीच में है?
इंफीरियर वेना केवा, ठीक है, ये आपकी इंफीरियर वेना केवा है और ये आपका लिगामेंटम विनोसम है, ठीक है, ligamentum venosum and inferior vena cava के बीच में होता है कॉडेट लोब। वही अगर हम बात करें क्वाड्रेट लोब की, ये वाला, तो ये किसके बीच में है, ये गॉल ब्लैडर है आपका जो कि बाइल स्टोर करके रखता है, और लिगामेंटम टेरिस, ठीक है, ये वाला लिगामेंट जो है वो लिगामेंटम टेरिस है, तो इन दोनों के बीच में क्वाड्रेट लोब प्रेजेंट रहता है, ठीक है। अब ध्यान से देखना, ये आपका कॉडेट लोब है, ये आपका क्वाड्रेट लोब है, ये दोनों सेपरेटेड है, ये कॉडेट लोब और क्वाड्रेट लोब एक दूसरे से सेपरेट होते हैं एक ट्रांसवर्स फिशर से, ठीक है, ये पूरा एक जा रहा है ट्रांसवर्स फिशर, तो ये जो फिशर है इसे हम क्या कह रहे हैं, पोर्टा हेपेटिस कह रहे हैं। पोर्टा हेपेटिस बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। पोर्टा हेपेटिस क्या है, जैसे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, ये लीवर का पेरेंकाइमा है, लीवर की हेक्सागोनल शेप की सेल्स है, हेपेटोसाइट्स है, उनके कॉर्नर पे रहता है। हेपेटिक आर्टरी आती है जो कि लीवर के अंदर एंटर करती है, पोर्टल वेन आती है जो कि लीवर के अंदर एंटर करती है, और ये बाइल डक्ट है जो कि लीवर के बाहर जाता है। तो सारी जो हेपेटोसाइट्स है वो बाइल बनाती है और सेकेंड पार्ट ऑफ डिओडिनम में रिलीज करती है जब भी ज़रूरत होती है, जब फैटी फूड खाते हैं जैसे फ्राइज वगैरह, तो वो रिलीज़ करती है, ठीक है। तो ये पूरा मैकेनिज्म जो है common bile duct, cystic duct, इसका मैकेनिज्म मैं आप लोगों को बाद में बताऊंगी। तो मेनली इसमें हमको ये देखना है कि ये आपका क्या बना है, पोर्टल ट्रायड बना है, ठीक है, हेपेटिक आर्टरी, पोर्टल वेन और बाइल डक्ट, तो इसको हम पोर्टल ट्रायड बोलते हैं, ठीक है। और एक और चीज़ जो हेपेटोसाइट्स है उनके बीच में जो वेन रहती है उसे सेंट्रल वेन बोलते हैं, जो कि पूरा का पूरा ब्लड ड्रेन करती है, ठीक है। लीवर के blood supply की बात करें तो हेपेटिक आर्टरी 25% ब्लड देती है और जो हेपेटिक पोर्टल वेन है वो 75% ब्लड देती है, ठीक है। जो नर्व सप्लाई है वो हेपेटिक प्लेक्सस के थ्रू होगा। ड्रेनेज मैंने आपको बताया है कि एक एक हेपेटोसाइट्स के बीच के अंदर सेंट्रल वेन रहती है और पूरा ड्रेन हो जाता है मिलकर, ठीक है। तो लिम्फ नोड जो है hepatic lymph nodes. So this is overview of liver anatomy. I hope कि आपका वीडियो समझ में आया हो और इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको हेपेटोबाइलरी सिस्टम पूरा समझाऊंगी, कॉमन बाइल डक्ट कैसे बना, ठीक है। तो ये सभी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में बाद में डिस्कस करेंगे। Thank you for watching.